ज़्यादा प्रयोगशील हैं, त्रिलोचन भी बहुत ज़्यादा प्रयोगशील हैं। तो वस्तु के स्तर पे जो है मुक्तिबोध बहुत प्रयोगशील हैं और ऐसे ऐसे विषयों पर उनकी कविता मिलती है हमें कि उसके पहले ऐसे विषय हमें सुनने को मिलते नहीं हैं। दिमागी गुहांधकार औरांग उटांग, अब ऐसा विषय कहाँ मिलता था? लकड़ी का रावण या चाँद का मुंह टेढ़ा है, चंद्रमा पे बहुत सारी कविताएं मिल जाएंगी लेकिन ऐसा विषय नहीं मिलेगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि नए नए विषय लिए और उनका अपने ढंग से मुक्तिबोध ने प्रयोग किया। तो एक बड़ी बात है कि उनके ज़्यादातर प्रयोग विषय के रूप में ही हैं, विषय के स्तर पर भी हैं। और विषय के स्तर पर प्रयोग होते हुए मुक्तिबोध की एक जो खासियत है, जो उनको खास तौर से नागार्जुन से भी अलग करती है, केदारनाथ अग्रवाल जो दूसरे प्रगतिशील कवि हैं, घोषित रूप से प्रगतिशील कवि हैं, जिनको कि उस समय खास तौर से वामपंथी आलोचकों ने घोषित रूप से प्रगतिवादी कवि घोषित किया। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इनसे अगर अलग करना हो तो सबसे बड़ा मुद्दा व्यक्तित्व का ही है। ये लोग डरते थे। नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, उनके प्रेम की कविताओं में उनके व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति मिल जाएगी। प्रेम की बाहर की कविताएं वो सब सामान्यीकरण वाले कविताएं हैं। सामान्यीकरण बहुत ज़्यादा है। और ये कहूँ अगर मैं इससे भी आगे बढ़कर, आलोचकों को बुरा लगे तो लगे, सरलीकरण की भी कविताएं हैं, सामान्यीकरण भी है, सरलीकरण भी है। ये नागार्जुन के यहाँ भी है कि, कि ऐसी कविताएं मिलेंगी कि कहीं आपको उनके व्यक्तित्व की अक्स नहीं आपको मिलेगा, उनकी आंतरिकता नहीं मिलेगी। अब कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया, आपको लगेगा कि एक दीनहीन पर कविता है, अकाल के मारे परिवार पर कविता है, लेकिन इसमें नागार्जुन कहाँ है ये आपको नहीं मिलेगा। लेकिन मुक्तिबोध की कविताओं की खासियत यह है कि हर हर कविता में वो कहीं ना कहीं मिल जाएंगे। लकड़ी लकड़ी के रावण में उनको ये लगता है कि ये जो लकड़ी का रावण है वो कहीं ना कहीं हमारे भीतर ही छिपा हुआ है। इसी तरह से औरांग उटांग में उनको ऐसा लगता है कि हमारे भीतर भी एक औरांग उटांग है। ब्रह्म राक्षस में खुद आप देखेंगे वो दाखिल मिलते हैं कि मैं उसका सजल शिष्य होना चाहता हूँ, कि जिसका जिससे कि उसका जो तर्क है, सुसंगत तर्क तक मैं उसे ले जा सकूँ। उसका जो संघर्ष है उसे मैं सही दिशा की ओर ले जा सकूँ, सही लक्ष्य तक पहुँचा सकूँ। अंधेरे में कविता में तो अभिव्यक्ति की खोज की वो घोषणा करते ही हैं। आत्म आत्मकथात्मक शैली तो पूरी पूरी है ही है। जो आत्मकथात्मक शैली खास तौर से छायावाद की पहचान बन गई थी, नई कविता में अपने ढंग से, नई कविता में नई कविता के अक्स के साथ रखने वाले अवज्ञेय से अलग रखने वाले वो मुक्तिबोध थे। तो आप देखेंगे कि इनकी कविता में बराबर एक अपना अक्स बना रहता है, जो कि एक तरफ अज्ञेय से, लक्ष्मीकांत वर्मा से, धर्मवीर भारती से अलग करता है और दूसरी तरफ तथाकथित घोषित जो प्रगतिशील कवि हैं उनसे भी मुक्तिबोध को अलग करता है। तो मुक्तिबोध की कविताओं पर बातें तो बहुत लंबी हो सकती हैं और उसके लिए मैं जानता हूं कि लाइव कास्ट का एक व्याख्यान पर्याप्त नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ कविताओं में जो उनके पारिभाषिक शब्द हैं उन पे बात ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा कठिनाई उन्हीं की होती है। जैसे एक शब्द चलता है कि गुरु और शिष्य, अक्सर उनकी कविता में आ जाता है, ब्रह्म राक्षस कविता में आ जाएगा और खुद कवि उसमें दाखिल होकर के हस्तक्षेप करके ये घोषणा करता है कि मैं अगर उस समय होता जिस समय ब्रह्म राक्षस गणित का समीकरण सिद्ध करते करते मर गया, तब मैं बताता है उसकी आंतरिकता का महत्व, उसके अस्तित्व का महत्व, उसके व्यक्तित्व का महत्व और हम लोगों के लिए उसका क्या उपयोग है उसका महत्व बताता, और मैं ऐसे गुरु का शिष्य होना चाहता। इसी तरह से अंधेरे में कविता में ये प्रसंग कई बार आता है। जब काव्य नायक भीत में से अपना अक्स दिखा करके शहर के उस पार जो तालाब है उसमें अपने चेहरे का अक्स दिखाकर, श्वेत अक्स दिखा करके, और गुफा में रक्त प्लावित क्या कहते हैं लाल रंग का व्यक्तित्व, मसाल में अपना जो लाल रंग का व्यक्तित्व है उसे दिखाते हुए वो बाहर चला जाता है। तब भी पक्षी की आवाज़ से सुन करके काव्य नायक को लगता है कि वो तो अब चला गया गांव में, शहर में, वो तुम्हारी गुरु है। मुक्तिबोध कविता के भीतर बार बार काव्य नायक से कहलवाते हैं कि वो जो रहस्यमय व्यक्ति है वो तो हमारा ही एक रूप है, प्रतिरूप है, रूप नहीं प्रतिरूप है। अंत में भी जब कविता खत्म होती है तो इसी तरह की बात आती है कि जो यूथ में दिखा, जनयूथ में दिखा है वो गुरु है, वो परमपूर्ण अभिव्यक्ति है, वही तो आत्मसंभवा है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि बार बार कविताओं में आता है। सवाल ये है कि, ए, कि हमारे यहाँ शिष्य की परंपरा तो बिल्कुल मध्यकाल में बड़ी ख्यात है, दर्शन में बड़ी ख्यात है गुरु शिष्य की परंपरा। तो ये क्या मुक्तिबोध उसी को पुनर्जीवित करते हैं या ये शब्द तो वो पुराना ही लेते हैं? बहुत सारी चीज़ें वो पुरानी लेती हैं। ब्रह्म राक्षस का मिथ हम जानते हैं कि पुराना है या उसकी पूरा, पूरा कथा पुराना पुरानी है। रावण संदर्भ बिल्कुल पुराना है, औरांग उटांग भी पुरानी पुराने उसका भी संदर्भ तो पुराना ही है। तो मैं ये कह रहा हूँ, या फिर भूल गलती में जो पूरा का पूरा आलमगीर का संदर्भ है, औरंगजेब का नाम भीष्म साहनी का नाटक भी है आलमगीर के नाम से, तो मैं कह रहा हूँ औरंगजेब के लिए खास तौर से चलता है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें जो है, तो ये जो गुरु शिष्य का संदर्भ है, ये क्या है? क्या सच में मध्यकालीन जो गुरु शिष्य की परंपरा है, हम मुक्तिबोध उसको जीवित करते हैं कि या फिर नया अर्थ करते हैं? मुक्तिबोध बिल्कुल नया अर्थ करते हैं। न तो ये गुरु पुराना वाला गुरु है और न तो ये शिष्य पुराना वाला शिष्य है। ठीक है, गुरु शब्द लेते हैं पुराना। हमारे यहाँ तो दो ही परंपराएं हैं गुरु शिष्य की। एक तो हम ये मानते हैं कि अपना गुरु तो अपने अंदर ही है, मोको कहाँ तो ढूंढे बंदे, अपना ईश्वर भी अपने अंदर है। उसी से जुड़ा हुआ ये भी तर्क है कि जैसे अपना गुरु अपने अंदर है, हम खुद हम अपने आत्मदीपो भव, अपना दीपक बाहर नहीं है, अपना दीपक तो अपने अंदर ही है। तो गुरु भी अपने अंदर है, अपना ईश्वर अपने अंदर ही है। तो ये सब तर्क एक दूसरे से जुड़े हैं। और एक परंपरा ये है कि नहीं, ईश्वर भी बाहर है, अपना गुरु भी बाहर है। तो ये दोनों परंपराएं हैं। सवाल ये है, मुक्तिबोध क्या इनमें से कुछ लेते हैं, इनसे कुछ जुड़ते हैं? मुक्तिबोध का ये जो गुरु है, ये गुरु जनता ही है। और ये जनता वो भीड़ वाली जनता नहीं है जिसको कि अज्ञेय याद करते हैं कि जो भेड़ है, बकरी है, या फिर धूमिल याद करते हैं जिस रूप में जनता को, या कविता वाले जिस रूप में याद करते हैं, वो भीड़ वाली जनता नहीं, सुचिंतित विचार और दर्शन से जुड़ी हुई संगठित जनता ही मुक्तिबोध की गुरु है। और इसी रूप में, और केवल ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान की, विश्व शास्त्री है, पूरे विश्व का जो सर्वहारा वर्ग है, सच में वही मुक्तिबोध की काव्य नायक के लिए गुरु है, वही विश्व शास्त्री है, और वही जो है वो रचना जनचरित्री है, इसी का अर्थ जनचरित्री है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये कुंजी है मुक्तिबोध की पारिभाषिक शब्द की गुरु की। और शिष्य कौन है? शिष्य जो, शिष्य जो है, जो उस विचारधारा का समर्थक है और उनसे व्यक्ति के रूप में जुड़ा हुआ है, वो कवि भी हो सकता है, वो कवि के अलावा भी व्यक्ति हो सकता है जो सर्वहारा से अपना जुड़ाव महसूस करता है, वो शिष्य है। और ऐसा व्यक्ति अगर कविता लिखता है तो या कविता में कोई पात्र रचता है तो पात्र भी शिष्य है। तो गुरु और शिष्य पुराने जैसे पारिभाषिक, पुराने शब्द को मुक्तिबोध ने नया नया अर्थ दिया। इसी तरह से एक पारिभाषिक शब्द है Muktibodh ki Kavitayen में, आत्मचेतस और विश्वचेतस। ये आत्मचेतस क्या है और विश्वचेतस क्या है? कि ठीक है भाई, सर्वहारा से हमें जुड़ने के लिए हमें विश्व चेतस होना पड़ेगा, पूरा पूरे विश्व की जनता का बोध हमारे भीतर जरूरी है। लेकिन पूरे जनता का जितना बोध जरूरी है तो जनता में, जनता के साथ मिल करके हमें अपने व्यक्तित्व का नाश नहीं करना है। हमें अपने व्यक्तित्व की चेतना, अपने व्यक्तित्व का बोध रहना चाहिए। तो हमें एक तरफ अपने चेतना का विस्तार भी करना है, विश्व चेतस भी बनना है, और दूसरी तरफ अपना, अपना, अपनी जो चेतना है, निजी जो चेतना है, अपनी जो आंतरिकता है, उसका निषेध भी नहीं करना है। और मुझे लगता है कि यह बात कार्ल मार्क्स के मेल में है, उनके कथन के मेल में है कि व्यक्ति, व्यक्तित्वांतरण का मतलब ये नहीं है अपने व्यक्तित्व का निषेध। व्यक्तित्व, व्यक्तित्वांतरण का मतलब है कि हमारा लक्ष्य, हमारा उद्देश्य जनता से जुड़ेगा, लेकिन हमें अपने व्यक्तित्व का निषेध नहीं करना है। और दरअसल हमारे प्रगतिशील कविता में इस तरह का हुआ है। भैरव प्रसाद जी, क्या कारण है कि धीरे-धीरे एक समय, एक दौर था जब सील की कविताओं का बड़ा महत्व था, भैरव प्रसाद गुप्त की लेखन का बड़ा महत्व था, तो ये लोग आंदोलन से जुड़े हुए हैं। आंदोलन का खतरा ये होता है कि वहाँ जितना आदमी विश्व चेतस होता है, आत्मचेतस निषेध करके होता है। तो मुक्तिबोध और शमशेर दो ऐसे कवि हैं जो विचार के स्तर पे विश्व चेतस भी हैं और आत्मचेतस भी हैं। तो ये दोनों उनकी कविता की कुंजियां हैं, शिष्य और गुरु, और आत्मचेतस और विश्व चेतस। एक शब्द और भी बहुत ज़्यादा उनकी आलोचना में आता है और कभी-कभी कविता में भी आता है, ज्ञानात्मक संवेदन और संवेदनात्मक ज्ञान। ये क्या है? मुक्तिबोध ने एक बहुत अच्छी बात कही थी कविता और मेरी रचना प्रक्रिया में और बाद में एक लंबी कविता के अंत में। वो बड़ी अच्छी बात ये है, क्या कहा था उन्होंने? उन्होंने ये कहा था कि भाई हमारी जो कविताएं हैं उसके लिए आपको आत्म संवेदन, ज्ञानात्मक संवेदन और संवेदनात्मक ज्ञान। दरअसल इस शब्द को थोड़ा सा और भी पहले जाकर खोलने की ज़रूरत है। छायावाद में एक शब्द चलता था भावना, कल्पना, बड़ा प्रसिद्ध शब्द था, और भावावेश चलता था। ये स्वच्छंदतावाद की विशेषता भी है, छायावाद की भी विशेषता है। उसके वजन पर बाद में एक शब्द गढ़ा गया संवेदना।
अब छायावाद में भावना, भाव अगर इतना है तो उसके लिए इतनी कल्पना चाहिए थी। पता चला कि तथ्य थोड़ा सा है और कल्पना से बढ़ा के बहुत बता दिया जाता था। तो भावना पर संतुलन के लिए, भावावेश को संतुलित करने के लिए, कल्पना को संतुलित करने के लिए संवेदना शब्द गढ़ा गया। और संवेदना की पहचान ये है कि जो अतिरिक्त भावना है वह बुद्धि से नियंत्रित होना चाहिए। तो सबसे बड़ी बात यह है कि संवेदनात्मक ज्ञान का मतलब यही है कि जहाँ ज्ञान की शुष्कता को संवेदना जो है वो रसमय बनाए रखें, भावना जो है रसमय बनाए रखें। और ज्ञानात्मक संवेदन क्या है? ज्ञानात्मक संवेदन ये है कि ज्ञान इतना रसहीन नहीं होना चाहिए, वो कहीं ना कहीं उसका संबंध भावना से जुड़ा होना चाहिए। तो और मुक्तिबोध कविता की एक शर्त रखी थी कि कविता के भीतर, कविता के भीतर तो भाव ही मुख्य है, भावावेश नहीं, भाव मुख्य है। कैसा भाव? ऐसा भाव जो कि बुद्धि से संयमित हो, बुद्धि अनुशासित हो। सारी चीज़ें फिर वो भाव के जरिए ही जाएंगी। जैसा कि मैंने अभी कहा भी था कि नाटकीयता भी है, बिंब भी है, फैंटेसी भी है, ये सब कविता के कविता के भीतर भाव के जरिए ही जाएगा। कल्पना भी जाएगी तो उसी के जरिए जाएगी। और इसके लिए तो एक चीज़, ये तीसरा पारिभाषिक शब्द एक एक चीज़ और भी पारिभाषिक शब्द उनकी कविता के बारे में बहुत चर्चित है, फैंटेसी, स्वप्न कथा। मुझे अभी भी याद है, कविता का शीर्षक नहीं याद है, जिसमें मुक्तिबोध ने कहा था कि ये जो मेरी फैंटेसी है कल सच होगी। ये मुक्तिबोध ने अपनी कविता की एक पंक्ति में कहा था। तो ऐसा नहीं कि फैंटेसी जो है वो एकदम झूठ होती है। लोग तो यही कहते हैं कि जो स्वप्न है वो तो जागने के बाद झूठा हो जाता है, लेकिन सच बात यह है कि सामाजिक हकीकत से जो जुड़ी हुई फैंटेसी होती है, सामाजिक संघर्ष से जो जुड़ी हुई फैंटेसी होती है, सामाजिक संघर्ष के इतिहास से जो जुड़ी हुई फैंटेसी होती है, जिसमें मनुष्य समाज की, जिस यथार्थ में मनुष्य समाज की विडंबनाएं होती है, उससे जो जुड़ी हुई फैंटेसी होती है, वो आज नहीं तो कल सच हो सकती है। और मुक्तिबोध ने अंधेरे में कविता में जिस फैंटेसी की परिकल्पना की या लकड़ी के रावण में जिस फैंटेसी की परिकल्पना की या दिमागी गुहांधकार का औरांग उटांग में जो कल्पना की, वो फैंटेसी ख़त्म नहीं हुई है, वो फैंटेसी आज भी कायम है। 1975 में जब आपातकाल लगा तो क्या है वो, एक तरह से क्या है, अंधेरे ही तो है, और जिसमें सत्ता जुड़ी हुई शक्तियाँ अपने चेहरे छिपा छिपा करके क्या कर नहीं थी, और बहुत सारे चिंतकों को अंडरग्राउंड होना पड़ा, अपने जबान पे ताला लगाना पड़ा। तो Muktibodh की फैंटेसी एकदम वायवी नहीं है, उसके पीछे कहीं ना कहीं एक सामाजिक सच है।
Sandhan. All Gujarat Integrated Classroom.
સેટેલાઇટના માધ્યમથી જોડતી કડી એટલે સંધાન.